हेलो एवरीवन, मैं Shubham Chaturvedi concept competitive classes Madan Mahal Jabalpur से आप सभी के लिए मैथ्स के topic AP, GP and HP का सेकेंड पार्ट लेकर आया हूं। जैसा कि इसके PART 1 में हमने AP के सभी कॉन्सेप्ट्स बहुत बढ़िया तरीके से समझ लिए थे, अब यहाँ पर हम सेकेंड पार्ट में AP के बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को बहुत आसान और अच्छे तरीके से करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्वेश्चन नंबर 1 में हमको क्या दिया हुआ है। Find the forty fifth term of the given AP, यानी कि दी गई समांतर श्रेणी का 45वां पद ज्ञात करें। अब जो हमें AP गिवन है वो क्या है भाई आपकी minus sixteen, minus eleven, minus six, minus one, dash dash dash. अब यहाँ पर हमको क्या करना है, इसका फोर्टी फिफ्थ टर्म को फाइंड करना है, मतलब 45वां पद ज्ञात करना है। तो चलिए फोर्टी फिफ्थ टर्म को फाइंड करते हैं। तो हमको टी फोर्टी फाइव की वैल्यू फाइंड करनी है। तो आपको भी मैंने बताया था भाई कि टी एन बराबर क्या होता है आपका A plus N minus one into D. अब यहाँ पर देखें तो ए यानी कि फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कितनी दिख रही है आपको माइनस सिक्सटीन, तो ये लिखा मैंने यहाँ पर फर्स्ट टर्म हो गई माइनस सिक्सटीन प्लस उसके बाद एन, एन टोटल कितने टर्म है भाई forty five, N minus one, तो चलिए यहाँ पे फोर्टी फाइव माइनस वन और इंटू डी। अब यहाँ पर डिफरेंस के बारे में बात करते हैं तो मैंने आपको बताया था डिफरेंस बराबर second term minus first term. अब देखें आप सेकेंड टर्म हो गई आपकी माइनस इलेवन और माइनस फर्स्ट टर्म कितनी हो गई आपकी माइनस सिक्सटीन। अब आपको भी पता है कि माइनस माइनस क्या हो जाता है प्लस, मतलब कि सिक्सटीन माइनस इलेवन ये कितना हो जाएगा आपका प्लस फाइव। तो इनका जो डिफरेंस आ गया वो कितना आ गया आपका प्लस फाइव। तो यहाँ पे इंटू कर देते हैं हम, डिफरेंस कितना हो गया प्लस फाइव। अब यहाँ पर देखते हैं हम तो ये हो जाएगा हमारा टोटल माइनस सिक्सटीन और प्लस फोर्टी फाइव माइनस वन कितना हो जाएगा फोर्टी फोर, और फोर्टी फोर इंटू फाइव कितना हो जाएगा आपका टू ट्वेंटी। तो ये हो गया। अब टू ट्वेंटी माइनस सिक्सटीन तो ये कितना हो जाएगा आपका टू हंड्रेड एंड फोर। तो इसका जो फोर्टी फिफ्थ टर्म होगा वो कितना हो जाएगा टू हंड्रेड एंड फोर। स्टार्ट हो रहा है क्वेश्चन थोड़ा सा लो लेवल से, धीरे धीरे क्वेश्चन का लेवल बढ़ेगा और आपको बहुत सरल तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व करना सिखाऊंगा। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा टू हंड्रेड एंड फोर। आई होप आपको इसमें कोई भी डाउट नहीं होगा। अब आ जाते हैं हम इसके क्वेश्चन नंबर 2 पर। तो क्वेश्चन नंबर 2 है आपका कि how many terms are there in the given AP, यानी कि नीचे दी गई समांतर श्रेणी में कुल कितने पद हैं। अब ये जो हमारी AP है minus one thirty, minus one twenty two, minus hundred and forty, dash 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 one forty two. चलिए तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो हमको भी पता है कि AP में nth term का फॉर्मूला क्या होता है भाई, a plus n minus one into D. अब यहाँ पर अगर आप देखें तो nth term यानी कि टी एन, इसकी वैल्यू आपको दिख रही है कितनी हो गई आपकी 142, लास्ट टर्म है। अगर हम बात करें ए, ए यानी कि फर्स्ट टर्म, तो फर्स्ट टर्म आपको दिख रही है कितनी दिख रही है 130। और यदि हम इनके डिफरेंस की बात करें तो डिफरेंस मतलब second term minus first term, तो सेकेंड टर्म हो गई आपकी माइनस वन ट्वेंटी टू और माइनस फर्स्ट टर्म कितनी हो गई आपकी माइनस वन थर्टी। अब यदि देखें तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा आपका प्लस, तो ये हो जाएगा 130 माइनस वन ट्वेंटी टू, तो ये कितना हो जाएगा आपका प्लस एट, यानी कि जो डिफरेंस चल रहा है वो टोटल कितने का चल रहा है प्लस एट का। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब देखिए आपको भी पता है कि टी एन बराबर क्या होता है a plus n minus one into D. अब यहाँ पर देखें तो nth term यानी कि टी एन कितना हो गया 142, तो ये हमने राइट हैंड साइड पे लेफ्ट हैंड साइड पे लिख दिया 142 इक्वल्स टू ए, ए यानी कि फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कितनी हो गई हमारी माइनस वन थर्टी, तो ये कर दिया प्लस उसके बाद n minus one, number of terms हमको फाइंड करनी है तो ये कर दिया हमने एन माइनस वन और मल्टीप्लाई बाय डी, डिफरेंस कितना है आपका 8, तो ये कर दिया। अब देखिए माइनस वन थर्टी इस साइड आएगा तो प्लस वन थर्टी हो जाएगा, तो ये हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा one forty two plus one thirty, तो ये हो जाएगा आपका कितना 272। तो I hope यहाँ तक आपको कोई डाउट नहीं होगा। और यहाँ पर आप देखें तो बराबर क्या हो जाएगा आपका एन माइनस वन और इंटू कितना हो जाएगा आपका 8, तो ये हो गया। अब 8 से कैंसिल करें तो एट थ्री ज़ा कितना हो जाएगा आपका एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, कैरी किया कितना हमने 3, तो एट फोर ज़ा कितना हो जाएगा 32, तो ये हो गया भाई। अब देखिए एन माइनस वन बराबर थर्टी फोर, माइनस वन इस साइड आएगा तो प्लस वन हो जाएगा, तो एन बराबर क्या हो जाएगा थर्टी फोर प्लस वन यानी कि थर्टी फाइव। तो यहाँ पर हमारे जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स होंगी वो टोटल कितनी हो जाएंगी 35। I hope आपको यहाँ तक क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा और आपको इस पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। अब चलिए क्वेश्चन नंबर 3 को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 3 है how many terms are there in the given AP, यानी कि नीचे दी गई समांतर श्रेणी में कुल कितने पद हैं। तो बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 2 से मिलता जुलता क्वेश्चन है, तो यहाँ पर एक बार फिर से आप इसको समझ लें। तो यहाँ पे आपको nth term यानी कि टी एन की वैल्यू गिवन है, ये कितनी हो गई आपकी माइनस थ्री फिफ्टी टू। और यदि हम बात करें तो फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म यानी कि ए कितना हो गया आपका 23, और यदि डिफरेंस निकालें तो डिफरेंस हो गया second term 8 minus first term हो गई आपकी 23, तो 8 माइनस ट्वेंटी थ्री तो ये हो जाएगा आपका माइनस फिफ्टीन, यानी कि डिफरेंस जो चल रहा है ये कितने का चल रहा है, माइनस फिफ्टीन। अब आपको भी पता है कि AP में nth term equals to क्या होता है, a plus n minus one into d. अब यहाँ पर देखें आप तो nth term है माइनस थ्री फिफ्टी टू, तो यहाँ पे हमने इसको लेफ्ट हैंड साइड पे लिख लिया, nth term हो गई minus three fifty two equals to a, a यानी कि फर्स्ट टर्म, फर्स्ट टर्म कितनी हो गई आपकी ट्वेंटी थ्री और plus n minus one, number of term हमको पता नहीं है तो ये हो गया एन माइनस वन और इंटू डी, तो डिफरेंस कितने का है माइनस फिफ्टीन, तो यहाँ पे डिफरेंस कितने का हो गया आपका माइनस फिफ्टीन का। अब देखिए ट्वेंटी थ्री इस साइड आएगा तो माइनस हो जाएगा भाई, plus twenty three left hand side आएगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस थ्री फिफ्टी टू और माइनस ट्वेंटी थ्री, तो ये हो जाएगा आपका minus three seventy five. I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। इक्वल्स टू, अब यहाँ पर आप देखें तो ये हो जाएगा एन माइनस वन और इंटू कितना हो जाएगा आपका माइनस फिफ्टीन। अब चलिए हम इसको कैंसिल करते हैं, माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, फिफ्टीन से किया फिफ्टीन टू ज़ा कितना हो जाएगा आपका थर्टी, और उसके बाद फिर सेवन कैरी किया तो फिफ्टीन फाइव ज़ा कितना हो जाएगा आपका seventy five. N minus one equals to twenty five, minus one इस साइड आएगा तो प्लस वन हो जाएगा, तो n equals to twenty five plus one यानी कि कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स। तो इस क्वेश्चन में हमारी जो टोटल नंबर ऑफ टर्म्स होंगी वो टोटल कितनी हो जाएंगी ट्वेंटी सिक्स। I hope आपको यहाँ तक कोई भी प्रॉब्लम नहीं हुई होगी और आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से और आसानी से समझ में आ गया होगा। चलिए अब तो क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। तो इस पे बोला गया है find the sum of the first hundred terms of the given AP, यानी कि नीचे दी गई समांतर श्रेणी के पहले सौ पदों का योग ज्ञात करें। अब हमारी जो AP है ये आप ध्यान से देखें तो टू फोर उसके अलावा seven eight twelve twelve seventeen sixteen. यदि आप इस AP को ध्यान से देखें तो आपको डिफरेंस तो सेम दिख नहीं रहा है कंसेक्टिव। देखिए आप दो और चार का डिफरेंस कितना हो गया आपका दो, उसके बाद फिर यहाँ पे तीन का डिफरेंस, फिर यहाँ पे एक का, फिर यहाँ पे चार का, मतलब ये आगे पीछे हो रहा है, तो यहाँ पर तो प्रॉब्लम हो गई। तो जब भी इस टाइप की प्रॉब्लम आपके सामने आती है किसी क्वेश्चन में तो आप उस AP को ऑल्टरनेट देखें, मतलब कि अब ऑल्टरनेट देखते हैं हम तो देखिए आप दो और सात डिफरेंस कितना पाँच, उसके बाद सात और बारह तो कि डिफरेंस कितना पाँच, और यहाँ पर देखें आप बारह और सत्रह डिफरेंस कितना हो गया पाँच। ऐसे ही आप सेकेंड देखें तो देखिए चार और आठ डिफरेंस कितना हो गया चार, आठ और बारह डिफरेंस कितना चार, और बारह और सोलह यानी कि डिफरेंस कितना हो गया आपका चार। तो इस सीरीज में टोटल दो AP यानी कि दो समांतर श्रेणियां चल रही हैं। पहली समांतर श्रेणी जो आपकी चल रही है ये कौन सी हो गई आपकी टू हो गई, फिर सेवन हो गई, फिर हो गया आपका twelve dash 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 dash. और दूसरी समांतर श्रेणी जो आपकी चल रही है ये चल रही है आपकी four comma eight comma ट्वेल्व और फिर हो जाएगा आपका dash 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 dash. अब हमको क्या करना है कि इसके टोटल 100 टर्म्स का सम फाइंड करना है। अब टोटल 100, अब यदि आप देखें तो एक सीरीज में दो सीरीज चल रही हैं, मतलब कि सीधी सी बात है यहाँ पे 100 टर्म की आधी टर्म फर्स्ट सीरीज में होंगी और आधी टर्म सेकेंड सीरीज में होंगी, यानी कि 100 टर्म्स हैं टोटल। तो इसकी हम हाफ यानी कि 50 टर्म्स पहले पहली सीरीज में भी लेंगे और दूसरी सीरीज में भी हम 100 का आधा यानी कि 50 टर्म्स को लेंगे। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि मैंने आपको क्या समझाया है। यदि आप देखें तो एक सीरीज में दो AP चल रही हैं, तो अब हमको टोटल 100 टर्म का सम फाइंड करना है। तो 100 की हाफ पहली सीरीज में रहेंगी और 100 की हाफ दूसरी सीरीज में रहेंगी। तो यहाँ पर 100 का हाफ यानी कि 50 पहले में और 50 दूसरे में। मतलब अब आप सीधे कुछ नहीं करते, हम पहली सीरीज के एन टर्म्स का सम 50 टर्म का सम फाइंड करते हैं और उस पर दूसरी सीरीज के 50 टर्म का सम फाइंड करके उसको ऐड कर देते हैं, तो ये सभी 100 टर्म का योग निकल जाएगा। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि मैंने आपको क्या बताया। तो चलिए सबसे पहले पहली सीरीज के 100 टर्म 50 टर्म्स का सम फाइंड करते हैं। तो चलिए यहाँ पर आपको भी पता है, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था भाई, sum of n terms equals to क्या होता है आपका एन बाई टू और ब्रैकेट में होता है two A plus N minus one into D. अब यहाँ पर 50 टर्म्स का सम फाइंड करना है तो एन मतलब 50, तो ये हो जाएगा आपका 50 बाई टू और उसके बाद हो जाएगा आपका टू ए। तो टू इंटू फर्स्ट सीरीज में फर्स्ट टर्म कितनी है आपकी टू, तो ये हो गया आपका टू और प्लस एन माइनस वन। अब 50 सीरीज है, 50 टर्म है, 50 माइनस वन यानी कि कितना हो जाएगा आपका 49 और मल्टीप्लाई बाय अब डिफरेंस। तो देखिए आप पहली सीरीज में डिफरेंस देखें तो सेवन माइनस टू यानी कि कितना डिफरेंस दिख रहा है आपको 5। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब आप देखें तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका 50 बाई टू, फिफ्टी बाई टू यानी कि कितना हो जाएगा आपका 25, तो ये हो गया मल्टीप्लाई बाय टू टू ज़ा फोर प्लस फोर्टी नाइन into five, तो फोर्टी नाइन इंटू फाइव हो गया आपका टू फोर्टी फाइव और टू फोर्टी फाइव प्लस फोर तो ये कितना हो जाएगा आपका टू फोर्टी नाइन। तो I hope आपको यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं हुई होगी। अब चलिए इसको सॉल्व करते हैं। तो ट्वेंटी फाइव नाइन ज़ा, ट्वेंटी फाइव नाइन ज़ा होता है आपका टू ट्वेंटी फाइव, कैरी किया हमने ट्वेंटी टू, उसके बाद ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा हंड्रेड, हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू वन ट्वेंटी टू, कैरी किया ट्वेल्व, उसके बाद ट्वेंटी फाइव टू ज़ा सिक्सटी, सिक्सटी और ट्वेल्व तो कितना हो जाएगा आपका सिक्सटी टू। तो सीधी सी बात है, यहाँ पर फर्स्ट सीरीज जो चल रही थी इसकी 50 टर्म्स का हमने सम निकाला तो ये कितना हो गया 6225। तो चलिए यहाँ पर लिख देते हैं हम कि फर्स्ट सीरीज के जो टर्म्स का 50 टर्म्स का सम निकला ये कितना निकला 6225। अब प्लस, अब हम सेकेंड सीरीज की यदि 50 टर्म्स का सम निकाल देंगे तो इस पूरी सीरीज के टोटल 100 टर्म्स का सम निकल जाएगा। तो चलिए अब हम क्या करते हैं कि अब हम सेकेंड सीरीज की 50 टर्म्स का सम फाइंड करते हैं। तो चलिए करते हैं भाई। तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करें तो चलिए सेकेंड सीरीज में देखते हैं। तो सेकेंड सीरीज में भी हमको 50 टर्म्स का सम फाइंड करना है, मतलब कि सम ऑफ 50 टर्म्स को फाइंड करना है। तो ये लिखा बराबर। अब यहाँ पर आपको भी पता है sum of n terms formula क्या होता है, एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. अब यहाँ पर टोटल 50 टर्म्स हैं तो ये हो जाएगा आपका 50 बाई टू और ब्रैकेट में हो जाएगा आपका टू ए, यानी कि टू इंटू यहाँ पर देखें तो ए यानी कि सेकेंड सीरीज में फर्स्ट टर्म कितनी दिख रही है आपको 4, तो ये हो गया प्लस एन माइनस वन यानी कि 50 माइनस वन, तो 50 माइनस वन यानी कि ये भी कितना हो जाएगा आपका 49 और मल्टीप्लाई बाय, तो डिफरेंस देखें सेकेंड सीरीज में तो 8 माइनस फोर यानी कि सेकेंड सीरीज में जो डिफरेंस दिख रहा है, सेकेंड सीरीज में जो डिफरेंस दिख रहा है आपको कितने का दिख रहा है 4 का, तो ये कर दिया भाई। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये गया आपका कितनी बार 25 टाइम, तो ये कर दिया मल्टीप्लाई बाय। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करें तो फोर टू ज़ा कितना हो जाएगा आपका eight plus forty nine into four, तो ये हो जाएगा आपका फोर्टी नाइन इंटू फोर, तो ये हो जाएगा वन नाइन्टी सिक्स। तो चलिए सॉल्व करते हैं इसको डायरेक्ट ही, ज़बरदस्ती एक स्टेप नहीं लगाते हैं। टू फोर ज़ा एट प्लस उसके बाद फोर्टी नाइन इंटू फोर, तो ये कितना हो जाएगा आपका वन नाइन्टी सिक्स, एट और वन नाइन्टी सिक्स यानी कि कितना हो जाएगा आपका टू हंड्रेड एंड फोर। अब इसका मल्टीप्लाई कर देते हैं भाई, सीधी सी बात है। तो ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा कितना हो जाएगा आपका हंड्रेड, कैरी किया दस, अब दस में ज़ीरो हो गया यहाँ पे और ये हो गया आपका वन। ट्वेंटी फाइव टू ज़ा कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी, फिफ्टी प्लस वन कितना हो जाएगा आपका फिफ्टी वन। तो इसकी इस सेकेंड सीरीज की 50 टर्म्स का जो सम आया वो कितना आ गया 5100। तो सेकेंड सीरीज की 50 टर्म्स का जो सम आया वो कितना आ गया आपका 5100। I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब अपन कुछ नहीं करते हैं, देखें आप तो पहली सीरीज की 50 टर्म्स का सम है आपका 6225 और सेकेंड सीरीज की 50 टर्म्स का सम है आपका 5100। तो यदि हम इन दोनों सम को ऐड कर दें तो टोटल 100 टर्म्स का सम निकल जाएगा। तो चलिए कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये हो जाएगा आपका 5 2 2 और 1 कितना हो जाएगा आपका 3 और 6 और 5 कितना हो जाएगा 11। तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 11,325। I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर मैंने आपको क्या समझाया। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत शानदार है और इसका जो लेवल रहेगा वो बहुत अच्छा है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव को। Find the thirty third terms of the given AP, यानी कि नीचे दी गई समांतर श्रेणी का तैंतीसवां पद ज्ञात करें। आपकी जो AP गिवन है ये क्या है आपकी, देखिए three eight nine thirteen fifteen eighteen twenty one twenty three और इसका हमको थर्टी थर्ड टर्म फाइंड करना है, यानी कि तैंतीसवां पद ज्ञात करना है। अब आप ध्यान से देखें इस AP को, तो थ्री और एट का डिफरेंस कितना हो गया फाइव, एट और नाइन का डिफरेंस वन, उसके बाद नाइन और थर्टीन का डिफरेंस कितना हो गया फाइव। मतलब डिफरेंस तो इक्वल नहीं आ रहा। अब मैंने आपको बताया कि जब भी AP में डिफरेंस इक्वल ना रहे तो आप ऑल्टरनेट चलें। तो चलिए ऑल्टरनेट चलते हैं हम यहाँ पर। तो तीन और नौ का डिफरेंस कितना छः, नौ और पंद्रह का डिफरेंस छः, पंद्रह और इक्कीस का डिफरेंस छः, यानी कि एक सीरीज चल रही है आपकी three comma nine comma fifteen dash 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 dash. और दूसरी सीरीज आप देखें तो यहाँ पर देखें आप आठ और तेरह डिफरेंस कितना पाँच, तेरह और अठारह डिफरेंस कितना पाँच, अठारह और तेईस डिफरेंस कितना पाँच, यानी कि दूसरी सीरीज चल रही है आपकी eight comma thirteen comma eighteen dash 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 dash. अब यहाँ पर आप ध्यान से देखें तो आपको क्या करना है कि आपको तैंतीसवां पद ज्ञात करना है। यहाँ पे आपको सम फाइंड नहीं करना, आपको यहाँ पर टोटल थर्टी थर्ड पद फाइंड करना है, टर्म फाइंड करना है, तैंतीसवां पद। अब आप देखें तो तैंतीस का आधा, तैंतीस का आधा तो होगा नहीं, तो इसके पहले वाले नंबर बत्तीस का आधा करते हैं। अब देखिए तैंतीस का आधा यानी कि सोलह पहली पहली सीरीज की टर्म रहेंगी और सोलह दूसरी सीरीज की टर्म रहेंगी, मतलब कि तैंतीस का आधा सोलह पहली सीरीज की टर्म और सोलह दूसरी सीरीज की टर्म। अब जब टोटल सोलह और सोलह थर्टी टू बत्तीस हो गई, अब एक टर्म और बची। अब देखिए पहली सोलह पहली सीरीज की टर्म, सोलह दूसरी सीरीज की टर्म। अब जो थर्टी थर्ड टर्म रहेगी वो फिर से किसकी रहेगी, पहली सीरीज की, यानी कि सोलह और एक कितना हो जाएगा सत्रह। तो टोटल यदि हम बात करें तो हमको तैंतीसवां पद यदि ज्ञात करना है तो सीधी सी बात है कि यदि हम पहली सीरीज की सेवेंटीथ टर्म यानी कि सत्रहवीं पद, सत्रहवें पद को ज्ञात कर लेते हैं तो यहाँ पर हमारा डायरेक्ट क्या होगा कि सीरीज का थर्टी थर्ड टर्म फाइंड हो जाएगा। I hope आपको क्लियर हुआ होगा कि मैंने क्या बताया। आप फिर से देखिए कि हमको तैंतीसवां पद ज्ञात करना है, तैंतीस का हाफ सोलह और सोलह बत्तीस हो गया, अब बचा एक, अब एक को हमको फिर से पहली सीरीज का लेना पड़ेगा तो टोटल सत्रह, यानी कि पहली सीरीज का यदि हम सत्रहवां पद ज्ञात कर लेते हैं तो वो टोटल सीरीज का कौन सा पद होगा, थर्टी थर्ड यानी कि तैंतीसवां पद होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हमको दूसरी सीरीज का कोई भी चीज को सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। तो चलिए पहली सीरीज के हम सेवेंटीथ टर्म को यानी कि सत्रहवें टर्म को फाइंड करते हैं, टी सेवनटीन की वैल्यू फाइंड करते हैं। तो आपको भी पता है कि nth term in AP equals to formula क्या होता है, a plus N minus one into D. अब पहली सीरीज में ए यानी कि फर्स्ट टर्म हो गई आपकी three plus N minus one. अब देखिए सेवनटीन माइनस वन यानी कि कितना हो जाएगा आपका सिक्सटीन मल्टीप्लाई बाय अब डी। तो देखें आप पहली सीरीज में डिफरेंस देखें नाइन माइनस थ्री यानी कि कितना हो गया आपका सिक्स, तो ये डिफरेंस चल रहा है सिक्स का, तो सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स प्लस थ्री, तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा नाइन्टी नाइन। आई होप आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर मैंने आपके इस क्वेश्चन में क्या किया। आप बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, लेवल का क्वेश्चन था और आप यकीन मानिए कि हमने इसको मोस्ट ईजीएस्ट वे में सॉल्व किया है। तो आई होप आपको ये बहुत क्लियर तरीके से समझ में आया होगा। अब आ जाते हैं इसी क्वेश्चन में नेक्स्ट कंडीशन देख लेते हैं, तो इस पे आपको और एकदम कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। Find the thirty third term of the given, find the sum of the thirty third term of the given AP, यानी कि नीचे दी गई समांतर श्रेणी के 33 पदों का योग ज्ञात करें। अब यहां पर देखें आप, तो पिछले क्वेश्चन में हमको थर्टी थर्ड टर्म फाइंड करनी थी और यहां पर हमको उनका सम फाइंड करना है। तो चलिए फिर से देख लेते हैं। तो यहाँ पर हमने पिछले क्वेश्चन में देखा था तीन छः और फिर तीन और छः नौ और छः पंद्रह, मतलब कि एक सीरीज आपकी चल रही थी थ्री नाइन, उसके बाद फिफ्टीन और dash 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 dash, और दूसरी सीरीज चल रही है आपकी एट थर्टीन और एटीन की। तो दूसरी सीरीज चल रही है आपकी एट थर्टीन और eighteen dash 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 dash. अब यहाँ पर आप देखें तो आपको क्या करना है कि टोटल थर्टी थ्री टर्म का सम फाइंड करना है। आपको यहाँ पर टोटल थर्टी थ्री टर्म का सम फाइंड करना है। तो चलिए यहाँ पर देखें यदि हम, तो यहाँ पर हमारी टोटल दो सीरीज चल रही हैं, थर्टी थ्री का हाफ यानी कि सोलह टर्म पहली सीरीज में रहेंगी और थर्टी थ्री का हाफ यानी कि सोलह टर्म दूसरी सीरीज में रहेंगी। उसके बाद अब सोलह और सोलह बत्तीस हो गई, एक टर्म और चाहिए। अब एक टर्म फिर से पहली सीरीज की बारी होगी यानी कि सोलह और एक कितनी हो जाएंगी सत्रह, मतलब कि पहली सीरीज की हमको टोटल सत्रह टर्म का सम फाइंड करना पड़ेगा और दूसरी सीरीज की टोटल सोलह टर्म का सम फाइंड करना पड़ेगा। यदि हम पहली सीरीज की सत्रह टर्म और दूसरी सीरीज की सोलह टर्म इनका सम फाइंड कर लेते हैं और उसको ऐड कर लेते हैं तो इस सीरीज के टोटल थर्टी थ्री टर्म का सम फाइंड हो जाएगा। तो आई होप आपको एकदम अच्छे से क्लियर हो गया होगा। मतलब पहली सीरीज के हमको सत्रह टर्म का सम फाइंड करना है और दूसरी सीरीज के हमको सोलह टर्म का सम फाइंड करना है। तो चलिए करते हैं फटाफट से और इसको सॉल्व करते हैं भाई।
चलिए तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, सबसे पहले पहली सीरीज का फाइंड करते हैं। तो आपको भी पता है कि sum of n term formula क्या होता है भाई आपका, एन बाय टू और फिर ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. चलिए तो पहली सीरीज में करते हैं sum of seventeen term equals to N by two, यानी कि टर्म कितनी है सेवनटीन, तो ये हो जाएगा आपका सेवनटीन बाय टू। उसके बाद क्या हो जाएगा आपका टू ए, तो two into first series, first series में पहली टर्म कौन सी है आपकी भाई थ्री, तो ये हो गया three plus N minus one, यानी कि seventeen minus one, seventeen minus one यानी कि सिक्सटीन, और into common difference, common difference पहली सीरीज में देखें आप तो नाइन माइनस थ्री, तो नाइन माइनस थ्री यानी कि डिफरेंस कितने का दिख रहा है आपको सिक्स का। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं भाई, तो ये हो जाएगा आपका seventeen by two multiply by sixteen six ज़ा नाइन्टी सिक्स प्लस थ्री टू ज़ा सिक्स, तो ये हो जाएगा आपका ninety six plus six, ninety six plus six यानी कि कितना हो जाएगा आपका हंड्रेड एंड टू, और इसको कैंसिल करेंगे टू से तो ये जाएगा आपका फिफ्टी वन टाइम्स। तो चलिए इंटू करते हैं, सेवनटीन वन ज़ा सेवनटीन, कैरी किया हमने कितना कैरी किया कितना वन, उसके बाद सेवनटीन फाइव ज़ा एट्टी फाइव, एट्टी फाइव और वन कितना हो जाएगा आपका एट्टी सिक्स। मतलब कि पहली सीरीज के जो सेवनटीन टर्म का सम फाइंड किया हमने ये कितना हो गया आपका एट सिक्सटी सेवन। I hope आपको ये बहुत बढ़िया तरीके से क्लियर हो गया होगा। अब हम क्या करते हैं कि अब हम दूसरी सीरीज की टोटल सोलह टर्म का सम फाइंड करते हैं। तो चलिए अब हम दूसरी सीरीज की सोलह टर्म का सम फाइंड करते हैं, यानी कि sum of sixteen terms in second series. चलिए करते हैं। तो यहाँ पर आप देखें सबसे पहले sum of n terms formula क्या होता है, एन बाई टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. अब यहाँ पर एन कितना है भाई सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा आपका सिक्सटीन बाई टू, उसके बाद ब्रैकेट में टू ए। अब देखें सेकेंड सीरीज में तो ए कितना है भाई, फर्स्ट टर्म कितनी है एट, तो ये हो जाएगा आपका टू इंटू फर्स्ट टर्म हो गई eight plus N minus one, यानी कि sixteen minus one, sixteen minus one यानी कि फिफ्टीन और मल्टीप्लाई बाय डी। तो सेकेंड सीरीज में आप डिफरेंस देखें तेरह में से आठ गया, तो सेकेंड सीरीज में डिफरेंस कितने का चल रहा है भाई पाँच का। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर हम इसको कैंसिल करते हैं तो टू से सिक्सटीन को कैंसिल किया एट टाइम्स गया, तो ये हो गया एट मल्टीप्लाई बाय फिफ्टीन फाइव ज़ा, तो फिफ्टीन फाइव ज़ा आपको भी पता है सेवेंटी फाइव, सेवेंटी फाइव प्लस उसके बाद फिर देखें तो एट टू ज़ा, एट टू ज़ा कितना होता है आपका सिक्सटीन, यानी कि सेवेंटी फाइव प्लस सिक्सटीन, तो ये हो जाएगा आपका नाइन्टी वन। अब इंटू करते हैं तो एट वन ज़ा एट और उसके बाद एट नाइन ज़ा कितना हो जाएगा आपका सेवेंटी टू। तो सीधी सी बात है दूसरी सीरीज की सोलह टर्म्स का जो योग निकला है वो कितना निकला है सात सौ अट्ठाईस। तो ये कर दिया दूसरी सीरीज की सोलह टर्म्स का जो सम फाइंड किया हमने कितना कर दिया सेवन ट्वेंटी एट। अब आप ध्यान से देख लें, पहली सीरीज की 17 टर्म का सम है 867 और दूसरी सीरीज की 16 टर्म्स का सम है 728। तो आप खुद बताएं कि इस जो सीरीज गिवन है इसकी हमने 33 पदों का योग 33 टर्म का सम निकाल लिया कि नहीं निकाल लिया? निकाल लिया। अब बस इसको ऐड करना बाकी है। तो 7 और 8 कितना हो जाएगा आपका 15, कैरी किया 1, 6 और 1 7, 7 और 2 कितना हो जाएगा आपका 9, और 8 और 7 कितना हो जाएगा आपका 15। तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 1595। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा 1595। तो I hope आपको ये क्वेश्चंस में अब ऐसी AP जिसमें डबल सीरीज चल रही हो आप उसको बहुत बढ़िया तरीके से कर सकते हैं और अब आपको इस कंडीशन के क्वेश्चन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। चलिए क्वेश्चन नंबर 7 को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 7 में बोला है कि find the first term of an AP whose eighth term and twelfth terms are 39 and 59 respectively, यानी कि उस समांतर श्रेणी का प्रथम पद ज्ञात करें जिसका आठवां एवं बारहवां पद क्रमशः 39 और 59 है। अब ये याद रखिएगा कि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता रहता है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का सबसे सरल और आसान तरीका आपको बता रहा हूँ, तो ध्यान से इसको फोकस करके देखिएगा। सबसे पहले हम गिवन देखें तो यहाँ पर देखें आप एट्थ और ट्वेल्थ टर्म जो है वो 39 और कितनी है भाई 59 है। मतलब कि सीधी सी बात है कि यहाँ पर जो AP है उसकी एट्थ टर्म जो है ये कितनी गिवन है आपको 39, ठीक है भाई समझ गए। और उसके बाद उसी AP की जो ट्वेल्थ टर्म है, ट्वेल्थ टर्म है वो कितनी गिवन है आपको 59 गिवन है, ठीक है। और उसके बाद आपसे उनने पूछी क्या है उसकी फर्स्ट टर्म। फर्स्ट टर्म अब सीधी सी बात है यदि हम लिखेंगे तो ट्वेल्थ टर्म ये हो गई, एट्थ टर्म ये हो गई, फर्स्ट टर्म यहाँ पर आएगी ऊपर, तो ये हमने कर दिया, यहाँ पे हमको फर्स्ट टर्म फाइंड करना है। अब एक स्टेप में सॉल्व करना देखते हैं। तो देखिए आप सीधी सी बात है यदि आप एट्थ टर्म से ट्वेल्थ टर्म में जाएंगे तो आपको टोटल कितनी टर्म बढ़ानी पड़ेंगी, 4। अब 4 टर्म बढ़ानी पड़ेंगी यानी कि 4 बार डिफरेंस बढ़ाना पड़ेगा। तो four D equals to thirty nine से 59 पे जाएंगे तो कितना बढ़ाना पड़ेगा, 59 और 39 का डिफरेंस लिया, 59 माइनस 39 तो कितना हो जाएगा आपका 20। तो फोर डी इक्वल्स टू 20, तो डी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा भाई 5, यानी कि जो डिफरेंस है वो कितना दिया हुआ है आपको 5। अब आपको पहली टर्म फाइंड करनी है। तो देखिए आप सीधी सी बात समझें कि आप एट्थ टर्म से फर्स्ट टर्म पे जाएंगे। अब एट्थ टर्म से फर्स्ट टर्म पे जाएंगे तो सीधी सी बात है आपको कितना डिफरेंस कम करना पड़ेगा, कितनी टर्म पीछे जाना पड़ेगा, 7, यानी कि कितना डिफरेंस कम करना पड़ेगा आपको सेवन डी डिफरेंस कम करना पड़ेगा। अब सीधी सी बात है यहाँ पर सेवन मल्टीप्लाई बाय डिफरेंस कितना दिख रहा है आपको 5, तो सेवन मल्टीप्लाई बाय फाइव यानी कि कितना हो गया 35।
मतलब यदि आप एथ टर्म से फर्स्ट टर्म पे जाते हैं तो आपको सेवन डी डिफरेंस कम करना पड़ेगा, यानी कि थर्टी फाइव कम करना पड़ेगा। तो thirty nine minus thirty five तो कितना हो जाएगा फोर, यानी कि सीधी सी बात है कि यहाँ पे हमारी जो आंसर हो जाएगा कि AP की जो फर्स्ट टर्म होगी ये कितनी हो जाएगी फोर। I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से, सरल तरीके से समझ में आ गया होगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि इससे मिलता जुलता हुआ है एकदम। तो चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। Find the twenty sixth term of an AP whose seventh term and twenty first terms are six and minus twenty two respectively, यानी कि उस समांतर श्रेणी का छब्बीसवां पद ज्ञात करें जिसका सातवां एवं इक्कीसवां पद क्रमशः छः और माइनस बाईस है। चलिए तो देख लेते हैं। सबसे पहले गिवन देखें तो सेवेंथ टर्म है सिक्स और ट्वेंटी फर्स्ट टर्म है माइनस ट्वेंटी टू। तो चलिए कर लेते हैं यहाँ पर हम कि जो सेवेंथ टर्म हो गई, सेवेंथ टर्म जो हो गई ये कितनी हो गई आपकी सिक्स, तो ये लिख दिया। उसके बाद जो ट्वेंटी फर्स्ट टर्म है यानी कि टर्म ट्वेंटी वन, तो टर्म ट्वेंटी वन जो है आपकी ये कितनी है माइनस ट्वेंटी टू है, ठीक है। और आपको ने क्या बोला है कि आपको क्या करना है, ट्वेंटी सिक्स्थ टर्म फाइंड करना है, मतलब कि टी ट्वेंटी सिक्स की वैल्यू फाइंड करनी है। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पे। सबसे पहले यहाँ पर जो गिवन है उसको सॉल्व करें। तो यहाँ पे सेवेंथ टर्म से ट्वेंटी फर्स्ट टर्म पे आएंगे, मतलब कि टोटल कितनी टर्म बढ़ रही है भाई, इक्कीस में से सात गया तो टोटल कितनी टर्म बढ़ रही है चौदह, तो ये हो गया फोर्टीन डी इक्वल टू। अब डिफरेंस देखते हैं यहाँ पर, तो देखिए ट्वेंटी फर्स्ट टर्म है minus twenty two minus seventh term है आपकी सिक्स, तो minus twenty two minus six यानी कि डिफरेंस कितना हो गया माइनस ट्वेंटी एट। तो इन दोनों टर्म्स का जो डिफरेंस है ये कितना है माइनस ट्वेंटी एट। अब आप देखें भाई तो fourteen D equals to twenty eight, अब fourteen D equals to twenty eight तो D equals to fourteen to ज़ा कितना हो जाएगा आपका ट्वेंटी एट, यानी कि डी इक्वल्स टू हो गया आपका माइनस टू। तो यहाँ तक I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अब आप देखें तो यहाँ पर देखें ट्वेंटी वन से ट्वेंटी सिक्स तक, ट्वेंटी वन से ट्वेंटी सिक्स तक टोटल कितनी टर्म्स बढ़ेंगी भाई पाँच। अब पांच टर्म्स बढ़ेंगी मतलब कि कितना डिफरेंस बढ़ेगा फाइव डी बढ़ेगा। अब यहाँ पर आप देखें तो फाइव मल्टीप्लाई बाय डिफरेंस कितना हो गया, आप देखें तो डिफरेंस देखें माइनस टू है, तो ये हो जाएगा आपका माइनस टू। तो फाइव इंटू माइनस टू मतलब कि कितना और बढ़ जाएगा ये माइनस टेन, मतलब माइनस ट्वेंटी टू था माइनस टेन और हो गया, तो आपका आंसर कितना हो जाएगा माइनस थर्टी टू। तो I hope आपको ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ गया होगा कि यहाँ पर मैंने आपको क्या चीज़ समझाई। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Find the sum of the first sixteen terms of an AP whose first and third term are twelve and twenty six respectively, यानी कि उस समांतर श्रेणी के सोलह पदों का योग ज्ञात करें जिसका पहला और तीसरा पद क्रमशः बारह और छब्बीस है। तो चलिए देख लेते हैं।
सबसे पहले आपको उनने क्या बोला है कि समांतर श्रेणी का पहला पद यानी कि टर्म वन, ये कितनी बोली गई है आपको ट्वेल्व, ठीक है भाई। और उसके बाद उनने आपसे बोला है कि समांतर श्रेणी का तीसरा पद यानी कि टर्म थ्री, तो टर्म थ्री आपको कितनी बताई गई है, ये बताई गई है ट्वेंटी सिक्स। तो अब आपको उनने बोला है कि इसके सोलह पदों का योग यानी कि आपको क्या करना है कि सम ऑफ सिक्सटीन टर्म फाइंड करना है। तो चलिए देख लेते हैं इसको। अब यदि हम बात करें तो आपको भी पता है sum of n term formula क्या होता है, एन बाई टू ब्रैकेट में two a plus n minus one into d. अब यहाँ पर यदि हम देखें तो फर्स्ट टर्म तो हमको गिवन है, लेकिन डिफरेंस नहीं गिवन है कि डिफरेंस कितना है, तो डिफरेंस निकाल लेते हैं। फर्स्ट टर्म से थर्ड टर्म पे आएंगे तो सीधी सी बात है फर्स्ट टर्म और थर्ड टर्म का डिफरेंस कितना हो गया टू, मतलब कि डिफरेंस कितना बढ़ाना पड़ेगा दो बार, तो ये हो गया two d equals to twenty six और ट्वेल्व का डिफरेंस, तो ट्वेंटी सिक्स और ट्वेल्व का डिफरेंस कितना हो जाएगा भाई आपका फोर्टीन, तो ये हो गया two d equals to fourteen, तो डी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा सेवन, यानी कि हमारी जो AP है इस पे जो डिफरेंस गिवन है ये कितना गिवन है सेवन। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अब हमें यहाँ पे इसके सिक्सटीन टर्म का सम फाइंड करना है, तो चलिए करते हैं। Sum of n terms equals to n by two bracket में two a plus n minus one into d. तो चलिए करते हैं। एन, एन कितना है सिक्सटीन, तो यहाँ पे हो गया आपका सिक्सटीन बाई टू ब्रैकेट में फिर two a two into first term, first term given है आपको ट्वेल्व, तो ये हो गया आपका ट्वेल्व प्लस उसके बाद n minus one, sixteen minus one, sixteen minus one करेंगे आप तो कितना हो जाएगा फिफ्टीन, और मल्टीप्लाई बाय डिफरेंस, डिफरेंस कितना दिख रहा है आपको देख लीजिए आप सेवन, तो ये हो जाएगा आपका सेवन। तो आपका इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा टू से सिक्सटीन को कैंसिल करेंगे, ये कितनी बार जाएगा एट बार, मल्टीप्लाई बाय, अब आप देखें तो पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच और बारह दूनी चौबीस, तो एक सौ पाँच और चौबीस कितना हो जाएगा आपका वन ट्वेंटी नाइन, तो ये हो गया। अब इसका मल्टीप्लाई कर दें तो एट नाइन ज़ा सेवेंटी टू, कैरी किया सेवन, एट टू ज़ा सिक्सटीन और सेवन ट्वेंटी थ्री, कैरी किया टू, और एट वन ज़ा एट और टू कितना हो जाएगा आपका टेन। तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा वन थाउजेंड एंड थर्टी टू, और ये होगा आपके इस क्वेश्चन का आंसर। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा कि मैंने क्या बताया। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि किसी भी टर्म के बीच में जो डिफरेंस होता है ना, वो किस, किसी भी टर्म के, जैसे मैंने बोला आपको टी टेन और टी ट्वेंटी, तो सीधी सी बात है इनके बीच में जो डिफरेंस होगा, दस और बीस का डिफरेंस कितना हो गया टेन, तो इनके बीच में जो डिफरेंस होगा वो कितना होगा टेन डी। और आपको अगर डिफरेंस निकालना है तो बड़ी टर्म में से छोटी टर्म को माइनस कर लें, तो जो भी आएगा तो वही क्या हो जाएगा आपका इनका डिफरेंस होगा, और फिर आप उसको सॉल्व कर सकते हैं बहुत आसानी से। तो I hope आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा और इस पे आपको कोई भी प्रॉब्लम इस टाइप के क्वेश्चन पे अब नहीं होगी।
चलिए क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन में बोला है find the number of terms of the given AP whose sum is 513, यानी कि नीचे दी गई समांतर श्रेणी के पदों की संख्या ज्ञात करें जिसके पदों का योग 513 है। और जो AP है ये क्या है आपकी 54, 51, 48, यानी कि सीरीज में आपको भी पता है, आप देख लें तो कॉमन डिफरेंस कितना दिख रहा है, तीन, तीन कम हो रहा है भाई, ठीक। तो चलिए अब यहाँ पर हम इसको सॉल्व करते हैं। तो सीधी सी बात देखते हैं भाई यहाँ पर। अब यहाँ पर देखें तो आप एन टर्म्स का जो सम दिख रहा है वो आपको कितना दिख रहा है, 513। अब आपको भी पता है कि किसी भी AP में sum of n terms formula क्या होता है भाई आपका, एन बाय टू ब्रैकेट में two A plus N minus one into D. चलिए तो यहाँ पर देखते हैं तो सम ऑफ एन टर्म्स यानी कि एन पदों का योग ये आपको दिख रहा है 513, तो ये लिख दिया मैंने sum of n terms equals to 513 equals to N by two. अब नंबर ऑफ टर्म्स तो पता नहीं है, तो यहाँ पर ये हमने कर दिया एन बाय टू। उसके बाद फिर अब करते हैं टू ए, तो टू इंटू फर्स्ट टर्म आप देखें तो कितनी है 54, तो ये हो जाएगा आपका 54 और प्लस उसके बाद n minus one, number of terms तो पता नहीं है, तो ये हो गया आपका एन माइनस वन और इंटू डिफरेंस। तो आप देखें चौवन से इक्यावन हुआ, मतलब कि डिफरेंस कितना है माइनस थ्री, तीन कम हो रहा है भाई, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका माइनस थ्री। तो I hope आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। अब देखें आप, तो यहाँ पर आप इसको सॉल्व करें तो ये हो जाएगा आपका 513 is equal to N by two, ये हमने सॉल्व किया। उसके बाद ये हो जाएगा आपका 54 इंटू टू कितना हो जाएगा 108, उसके बाद माइनस थ्री इंटू एन कितना हो जाएगा माइनस थ्री एन, और उसके बाद minus three into minus one क्या हो जाएगा आपका प्लस थ्री। तो ये हो गया। अब अगले स्टेप पे आप सॉल्व करेंगे, यदि आप इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाकर सॉल्व करेंगे तो आपका क्वेश्चन बहुत लंबा खिंच जाएगा, और यदि आप इसे ऑप्शन से सॉल्व करते हैं तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो ऑप्शन से सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम इसको थोड़ा सा सिंपल कर लें, तो ये हो जाएगा आपका 513 equals to N by two, उसके बाद अब आप देखें तो 108 और 3 कितना हो जाएगा आपका 111 और माइनस कितना हो जाएगा थ्री एन। तो चलिए ये हमको इक्वेशन कुल मिलाकर मिल गई है कि इक्वेशन हमारी क्या है, यदि n by two one hundred and eleven minus three N, N की किस कोई भी वैल्यू रखते हैं और यदि ये 513 के बराबर आता है तो वही क्या हो जाएगा हमारा आंसर। तो I hope आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा कि मैं अब ऑप्शन में क्या करूँगा। मुझे एन की वैल्यू निकालनी है तो ये मैं क्या करता हूँ कि राइट हैंड साइड में एन की वैल्यू रखता हूँ और यदि वो लेफ्ट हैंड साइड की इक्वल हो गई यानी कि 513 की इक्वल हो गई तो हमारा वही क्या हो जाएगा आंसर होगा। तो चलिए देखते हैं, सबसे पहला ऑप्शन देखते हैं हम। तो पहला ऑप्शन है 18, यानी कि एन की जगह रख के देखते हैं 18। तो चलिए करते हैं 513 इक्वल टू एन बाई टू, एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी एटीन बाई टू। उसके बाद यहाँ पर सॉल्व करें तो ये हो जाएगा आपका hundred and eleven minus three into N, N की वैल्यू कितनी है आपकी एटीन, तो ये कर दिया हमने। अब यहाँ पर आप देखें इसको तो टू से एटीन कितनी बार जाएगा नाइन टाइम्स, तो ये हो गया आपका five hundred and thirteen equals to nine multiply by, अब यहाँ पर आप देखें hundred and eleven minus three into eighteen fifty four, एक सौ ग्यारह में से चौवन जाएंगे तो ये हो जाएगा आपका संतावन। अब गुणा कर कर देखें आप तो देखें नाइन सेवन ज़ा कितना होता है आपका सिक्सटी थ्री, कैरी किया हमने सिक्स, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और सिक्स कितना हो जाएगा फाइव फिफ्टी वन। तो यहाँ पर आप देखें तो यहाँ पर हमारा पाँच सौ तेरह आ रहा है, पाँच सौ तेरह आ रहा है, मतलब सीधी सी बात है ऑप्शन ए तो सही है, लेकिन आप ध्यान से देखें तो ऑप्शन सी में आपको दिख रहा है ए एंड बी बोथ। अब ऑप्शन सी में ए एंड बी बोथ दिख रहा है तो इसके लिए अब हमको ऑप्शन बी भी चेक करना पड़ेगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन बी को भी चेक करते हैं वैल्यू पुट करके, यदि आएगा, यदि बी भी आ जाएगा तो हमारा फिर आंसर सी होगा। तो चलिए देखते हैं। तो सम आपको कितना निकालना है पाँच सौ तेरह equals to number of term, number of term कितनी है बी के अकॉर्डिंग उन्नीस, तो ये हो जाएगा आपका नाइनटीन अपॉन कितना हो जाएगा टू। उसके बाद अब आप सॉल्व करें तो हंड्रेड एंड इलेवन माइनस कितना हो जाएगा आपका थ्री इंटू एन, यानी थ्री इंटू कितना हो जाएगा आपका थ्री इंटू नाइनटीन। तो ये हो गया, मतलब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपका फाइव हंड्रेड एंड थर्टीन आना चाहिए हमारा आंसर। और आप देखें नाइनटीन बाई टू, तो ये हो गया आपका नाइनटीन बाई टू और मल्टीप्लाई बाय यहाँ पर करें hundred and four mine hundred and eleven minus fifty seven, तो ये हो जाएगा आपका फिफ्टी फोर और टू से कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। अब आप मल्टीप्लाई करके देखें, यदि पाँच सौ तेरह आ गया तो ये भी हमारा आंसर है। तो देखें आप नाइनटीन सेवन ज़ा कितना होता है वन थर्टी थ्री, कैरी किया थर्टीन, नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट और थर्टीन कितना हो जाएगा फिफ्टी वन। तो यहाँ पर भी आप देखें कि फाइव हंड्रेड एंड थ्री हमारा सम आ रहा है, मतलब कि ऑप्शन बी भी सही है। तो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option C A and B both, यानी कि यहाँ पर पदों की जो संख्या रहेगी अठारह भी हो सकती है और उन्नीस भी। तो अब आप लोग बोलेंगे कि एक AP में सेम सम दो बार कैसे आ सकता है भाई। तो यहाँ पर आप देखें तो जो सीरीज आपकी हो रही है, सीरीज डिसेंडिंग ऑर्डर में है, डिसेंडिंग ऑर्डर में यानी कि माइनस हो रही है, माइनस हो रही है तो फिर जब सीरीज में ज़ीरो आएगा तो वहाँ पर भी आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पर भी इसका जो जब इसकी एंथ टर्म ज़ीरो आएगी, लास्ट टर्म ज़ीरो आएगी, तब भी योग कितना आएगा पाँच सौ तेरह। और यदि उससे तीन और कम कर दें तो लास्ट टर्म माइनस थ्री आएगी, तो उस टाइप से भी क्या होगा, इसका योग कितना होगा पाँच होगा, वो कंडीशन लग जाएगी आपकी। तो I hope आपको ये कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि यदि sum of n terms given है और आपको नंबर ऑफ टर्म फाइंड करने हैं तो सबसे पहले आप उसकी एक इक्वेशन बना लें और उसके बाद आप उसको ऑप्शन से रख के सॉल्व करें तो वो आपको ज़्यादा इजी पड़ेगा और सिंपल पड़ेगा as compare to quadratic equation बनाकर सॉल्व करते हैं, वो आपको बहुत लंबा पड़ेगा। चलिए तो अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 11 को। तो इस पे दिया हुआ है what is the maximum sum of the terms in the given AP, यानी कि नीचे दी गई समांतर श्रेणी के पदों का अधिकतम योग कितना होगा। यहाँ पर हिंदी में टाइपिंग एरर हो गई है क्वेश्चन में, तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि क्वेश्चन में पूछा है कि अधिकतम योग कितना होगा। तो यदि आप सीरीज देखें तो 25, 24.5, 24, 23.5 ऐसी आपकी सीरीज चल रही है। तो अगर आप ध्यान से देखें तो 25 से 24.5 हुई, यानी कि 0.5 क्या हो रहा है आपकी सीरीज में कम हो रहा है। अब 0.5 का कम हो रहा है मतलब कि सीधी सी बात है सीरीज में 0.5 कम हो रहा है और हमको मैक्सिमम सम चाहिए। अब याद रखिएगा आप कि यदि आपको किसी भी सीरीज में मैक्सिमम सम चाहिए है और यदि उस सीरीज में आपका क्या हो रहा है, जो नंबर है वो कम होते जा रहे हैं, तो उस केस में मैक्सिमम सम चाहिए होगा। तो लास्ट जो आपकी डिजिट रहेगी, लास्ट जो आपकी सीरीज की टर्म रहेगी वो कितनी रहेगी भाई, ज़ीरो। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा कि किसी भी डिसेंडिंग सीरीज में यदि आपको उसकी टर्म्स का मैक्सिमम सम चाहिए तो उसकी जो लास्ट टर्म रहेगी वो क्या रहेगी मैक्सिमम सम के लिए ज़ीरो, क्योंकि ज़ीरो के बाद जो आपकी सीरीज चलेगी वो नेगेटिव चलेगी और नेगेटिव चलेगी तो जो डिफरेंस हो, जो आपका मैक्सिमम सम होगा धीरे धीरे क्या होता जाएगा, फिर वो कम होता जाएगा। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर यदि आप देखें तो इसकी लास्ट टर्म ज़ीरो है, यानी कि सीधी सी बात है कि nth term कितनी हो गई भाई, ज़ीरो। अब nth term ज़ीरो है और यदि हम देखें फर्स्ट टर्म 25 है और यहाँ पर यदि आप देखें तो जो सीरीज में कॉमन डिफरेंस है वो 0.5 माइनस का है। तो चलिए देख लेते हैं। आपको भी पता है किसी भी AP में nth term equals to formula क्या होता है, टी एन बराबर a plus n minus one into d. अब nth term हो गई आपकी ज़ीरो, तो T N nth term zero बराबर ए, ए यानी कि फर्स्ट टर्म, तो ये हो गई 25 प्लस एन माइनस वन। अब एन माइनस वन हमको नहीं पता और मल्टीप्लाई बाय कितना हो जाएगा डी, तो डिफरेंस कितना है माइनस ज़ीरो पॉइंट फाइव का। तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा यहाँ तक। अब 25 इस साइड जाएगा तो माइनस ट्वेंटी फाइव होगा, तो ये हो गया आपका minus twenty five equals to N minus one multiply by minus zero point five. अब देखें आप तो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, यहाँ पर अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो पॉइंट फाइव से जो आपकी ट्वेंटी फाइव होगा ये कितनी बार जाएगा, पचास बार जाएगा, और माइनस वन इस साइड आएगा तो प्लस वन हो जाएगा, तो n बराबर फिफ्टी प्लस वन यानी कि कितना हो जाएगा फिफ्टी वन। यानी कि सीधी सी बात है कि यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ टर्म्स कितनी निकल गई भाई हमारी, फिफ्टी वन निकल गई। तो यहाँ पर total number of terms fifty one निकल गई हैं, तो यहाँ पर मैंने इसको लिख दिया कि नंबर ऑफ टर्म्स कितनी हो गई फिफ्टी वन। अब आपको भी पता है कि आपको यहाँ पर sum of n terms, sum of n terms का आपको फॉर्मूला पता है क्या होता है भाई। यहाँ पर अगर आप देखें फर्स्ट टर्म गिवन है, लास्ट टर्म गिवन है, नंबर ऑफ टर्म्स आपने फाइंड कर ली है, तो आपको भी पता है कि sum of n terms formula क्या होता है भाई, n by two first term of plus last term. तो यहाँ पर अगर हम देखें तो सम ऑफ फिफ्टी वन टर्म्स यानी कि sum of, sum of fifty one terms equals to क्या हो जाएगा भाई, एन बाई टू यानी कि फिफ्टी वन बाई टू और मल्टीप्लाई बाय फर्स्ट टर्म हो गई आपकी twenty five plus last term हो गई आपकी ज़ीरो, तो ये हो जाएगा आपका फिफ्टी वन बाई टू और मल्टीप्लाई बाय twenty five plus zero यानी कि ट्वेंटी फाइव। और इसको हम सॉल्व करें तो ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव, कैरी किया हमने कितना टू, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा वन ट्वेंटी फाइव और टू कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी सेवन और डिवाइडेड बाय टू, और इसको आप कैंसिल करेंगे तो ये हो जाएगा आपका six thirty seven point five. तो आपके इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा six thirty seven point five. I hope आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ गया होगा कि मैंने आपको क्या समझाया। तो ये आपके AP के इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट सभी क्वेश्चंस खत्म हो गए। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने फ्रेंड्स तक भी शेयर करें ताकि वे सभी भी इस लॉकडाउन के समय में अपनी तैयारी को जारी रख सकें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।